अगर आपको क्लास छः से बारह तक मैथ, फिजिक्स, केमिस्ट्री में किसी प्रकार की प्रॉब्लम हो तो आप ये नंबर सेव कर सकते हैं एट चार सौ चार सौ चार सौ, या आप डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा आपको, वहाँ से आप उस ऐप को डाउनलोड भी कर सकते हैं। उसके बाद आपको अपने क्वेश्चन का फ़ोटो लेना है और फ़ोटो लेने के बाद आपको उसको क्रॉप करना है। क्रॉप में आपको उतना ही करना है जितना आपका क्वेश्चन है और उसके बाद में आपको यहाँ से सेंड करना है और सेंड करने के टेन सेकंड बाद में आपको उसका आंसर मिल जाएगा। तो देख सकते हैं आप, good question searching solution in ten second, यानी टेन सेकंड में आपको आपका आंसर मिल जाएगा। तो इसमें से आपके काफ़ी आंसर आ चुके हैं, जो आपका आंसर है वो वाला आप ले सकते हैं।
Hello dear friend, welcome to our channel. आज के इस वीडियो में हम कक्षा आठ गणित का ये मॉडल पेपर है, तीसरा मॉडल पेपर है और इससे पहले आपको दो मॉडल पेपर ऑलरेडी मैं करवा चुका हूं, तो वो वाले वीडियोज भी देखें और उसमें जो भी क्वेश्चन है सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस वाले पेपर में भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अस्सी नंबर का पेपर आपके पूछा जाता है, तो एक से एक वाला प्रश्न आपके एक नंबर का है, ऑप्शन वाले क्वेश्चन है। दूसरा है व्यंजक एक्स स्क्वायर प्लस वाई है, एक पदी है, द्विपदी है, त्रिपदी है या फिर बहुपदी है। समांतर चतुर्भुज के लिए कौन सा गुणधर्म नहीं हो लागू हो सकता है। घनाभ में किनारों की संख्या कितनी होती है, ऑप्शन के क्वेश्चन है, छह तक के क्वेश्चन एक एक नंबर के हैं। उसके बाद में सातवां क्वेश्चन अभाज्य गुणनखंड विधि से सत्रह सौ अट्ठाईस का घनमूल ज्ञात करना है। आठवें में आपको अनुपातों को प्रदर्शित प्रतिशत में व्यक्त करना है, दो रेशियो पाँच और दूसरे में एक रेशियो दो। नौवां प्रश्न गुणनखंड ज्ञात करना है। दसवें में आपको किनारों की संख्या ज्ञात करनी है। ग्यारहवां ग्राफ का क्वेश्चन है, इसमें जो क्वेश्चन पूछे हैं उनके आंसर लिखने हैं आपको। बारहवां अक्ष का मान ज्ञात करना है, दोनों में अक्ष का मान ज्ञात करना है। तेरहवां है, इसमें एक लुप्त अंक का मान ज्ञात करना है, ए का मान ज्ञात करना है। और चौदहवें में आपको ध्वजांक विधि का प्रयोग करना है और उससे भाग करना है। और अथवा में दिया गया निखिलम सूत्र का उपयोग करके गुणा करना है। तीन संख्याओं गुणा आपको अच्छे से आने चाहिए। पंद्रह का है व्यंजक के गुणनखंड ज्ञात करने हैं। सोलहवां है, इसमें बहुभुज का क्षेत्रफल ज्ञात करना है, फील्ड बुक है। और सत्रहवां है, इसमें दूसरी समांतर भुजा की लंबाई ज्ञात करनी है, इसमें क्षेत्रफल दे रखा है आपको, ऊंचाई दे रखी है और एक भुजा की लंबाई दे रखी है, दूसरी भुजा की लंबाई आपको ज्ञात करनी है। अठारहवें प्रश्न में उचित सर्वसमिकाओं का प्रयोग करना है और गुणनफल ज्ञात करना है। नौवां प्रश्न में आप देख सकते हैं आयत की लंबाई चौड़ाई के बराबर है, क्षेत्र जो परिमाप है वो चौंसठ सेंटीमीटर है, तो क्षेत्रफल ज्ञात करना है। बीस वाले में प्रश्न में एक षटभुज के सभी अंतःकोणों को योगफल ज्ञात करना है। इक्कीस वाले में पाई चार्ट दर्शाया गया है और जो प्रश्न पूछे हैं उनके आंसर देने हैं आपको। बाईस वाला है और तेईस वाला जो दूसरा क्वेश्चन है अथवा में, बाईस वाले के जो अथवा में क्वेश्चन है वो मोस्ट इंपोर्टेंट है, तो वो अच्छे से आना चाहिए आपको।
और तेईस वाले में पी क्यू आर की रचना करनी है। चौबीस वाले में दोनों ही इंपॉर्टेंट है, तो दोनों ही आपको तैयार करने हैं और अच्छे से आना चाहिए आपको ये पेपर। पच्चीस वाला प्रश्न है, निम्न तालिका के अनुसार आयत की लंबाई चौड़ाई के मध्य आपको क्या करना है, आलेख खींचना है। तो अच्छे से आपको ये पेपर आना चाहिए। काफ़ी सारे क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं इसमें से और बोर्ड परीक्षा दो हज़ार बीस के लिए। ओके, तो वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ऑल नोटिफिकेशन पर ऑन कर दीजिए ताकि कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो सके। और मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thank you so much.